जय श्री श्याम, राधे राधे। राधे रुक्मण की रसोई में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी सी आलू शिमला मिर्च की सूखी सब्जी। आलू और शिमला मिर्च की ये ड्राई सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है ग्रीन कैप्सिकम और पटेटो का। तो आप भी इस सब्जी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और वो भी मेरी तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर ये ऑयल ले लिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है और उसमें डाल दिया है मैंने आधा चम्मच जीरा, और जीरे को अच्छे से क्रैकल होने देते हैं। अब अगर आप चाहें तो इसी समय इसमें एक ऑनियन डाल दीजिए बारीक कट करके, और जब हल्का सा भुन जाए तो उसमें डाल दीजिए फिर ये आलू। आलू मैंने कच्चे लिए हैं और उनको इस तरह से कट कर लिए हैं छिलका उतारने के बाद में। अब इनको हम ऑयल में चला लेंगे एक से डेढ़ मिनट तक। इससे क्या होगा ना, आप एक से डेढ़ मिनट इसको चलाएंगे तो जो आलू की ऊपर की स्किन है वो बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगी। आलू जो होते हैं ना वो एकदम सोगी सोगी से नहीं लगेंगे। जब आप इसका बाइट लेंगे तो ऊपर से तो लगेंगे वो बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी और अंदर से लगेंगे बिल्कुल सॉफ्ट। इसी तरीके से जब हम आलू की सब्जी बनाते हैं ना ग्रीन कैप्सिकम के साथ में, तो बहुत टेस्टी लगती है। तो आप एक से डेढ़ मिनट के लिए इसको ऑयल में इस तरह से ज़रूर से चला लें और गैस की फ्लेम को बिल्कुल हाई रखें। अब गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है और इसी तरह से मैंने ऑयल के अंदर ही ढककर छोड़ दिया है ताकि आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए, हल्के फुल्के हमारे आलू सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें डाल देते हैं हम थोड़े बहुत मसाले एक बार चलाने के बाद में। तो सबसे पहले मैं इसमें डाल देती हूँ हल्दी पाउडर। तो मैंने यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल देंगे हम सादा नमक। तो ये मैंने नमक डाल दिया है। अच्छे से इनको भी हम एक बार मिक्स कर देते हैं। हम इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, तो आप इसको ट्रैवलिंग में भी आराम से ले जा सकते हैं सूखी सब्जी को, या टिफ़िन लंच बॉक्स में आप इसको आराम से दे सकते हैं। बहुत बढ़िया लगेगी ये सब्जी। फिर देखिए, मैंने यहाँ पर बारीक कट किया हुआ डाल दिया है अदरक और बारीक कट की हुई डाल रही हूँ मैं यहाँ पर ग्रीन चिल्ली। आप यहाँ पर चाहें तो अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, और या फिर आप यहाँ चाहें तो यहाँ पर लहसुन भी ऐड कर सकते हैं बारीक बारीक कट करके, या तीनों का ही आप पेस्ट बनाकर इसमें डाल दीजिए और अच्छे से इसको मिक्स कर दिया है। और इसी समय मैंने यहाँ पर हींग भी ऐड कर दी थी, लेकिन मैं दिखा नहीं पाई हूँ, तो आप हींग भी इसी समय डाल दें। फिर मैंने यहाँ पर डाल दी है रेड चिली पाउडर। मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून लिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिए, जितना भी तीखा आपको पसंद हो उस हिसाब से। और अब हम क्या करेंगे, हमारे मसाले बिल्कुल भी जले ना, इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हम तुरंत डाल देंगे यहाँ पर टमाटर। तो मैंने एक से डेढ़ टमाटर यहाँ पर कट करके ले लिया है बारीक बारीक बिल्कुल, और इसको डाल देते हैं। इससे क्या होगा, हम पानी का यूज़ नहीं कर रहे हैं तो हमारे मसाले थोड़े बहुत जलने लगेंगे। तो इनको प्रोटेक्ट करने के लिए आप इसी समय यहाँ पर टमाटर ऐड कर दीजिए। और फिर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ धनिए का पाउडर। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच भर के यहाँ पे धनिए का पाउडर डाल दिया है और बस इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं।
फ्रेंड्स, इस तरह से आप सब्जी ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत टेस्टी लगेगी। और जिनको ये सब्जी पसंद नहीं आती है ना शिमला मिर्च की, वो भी इस सब्जी को एकदम चटकारे लगा के खाएंगे, बहुत अच्छी बनती है। एक बार इसको हम ढक के छोड़ देंगे ताकि आलू हमारे और भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब जब हमारे आलू सॉफ्ट होंगे ना तो वो अंदर से तो सॉफ्ट लगेंगे बिल्कुल, लेकिन ऊपर से इनकी लेयर लगेगी बिल्कुल क्रिस्पी क्रिस्पी, तो बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। मैंने एक बार इनको चेक कर लिया है तो आलू हमारे नब्बे परसेंट तक बिल्कुल डन हो चुके हैं। तो अब इस समय हम क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। तो मैंने दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च इस तरह से कट कर लिए और वो मैंने इसमें डाल दिए। मैंने आलू चार लिए थे और दो मैंने यहाँ पर शिमला मिर्च ली है। आलू भी मेरे बिल्कुल मीडियम साइज़ के थे। अब अगर आप शिमला मिर्च को बहुत ज़्यादा पकाना चाहते हैं तो आप थोड़ा सा उसको पहले डाल दीजिएगा, पर मैं पर्सनली थोड़ी सी क्रिस्पीनेस रहती है वही शिमला मिर्च को पसंद करती हूँ सब्जी में, इसलिए मैं इसको लास्ट में डाल रही हूँ। तो बस इसको मैं एक मिनट के लिए ढककर पकाऊंगी तो हल्की सी हमारी शिमला मिर्च बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी, तो वही खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो एक बार इसको फिर से हम ढक देते हैं एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर, और या फिर जितना आपको इसको पकाना है शिमला मिर्च उतनी देर आप इसको पका लीजिए। अगर आप सॉफ्ट पसंद करते हैं थोड़ा ज़्यादा पका लीजिए। और फिर मैंने यहाँ पे डाल दिया है आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और ये इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब अगर आप इसमें अमचूर पाउडर डालना चाहते हैं तो आप इसी समय इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर नींबू के जूस का यूज़ करूँगी तो मैं इसमें बाद में डाल दूँगी। तो मैंने इसमें धनिया पत्ती डाल दी है खूब सारी, बहुत टेस्टी लगती है। और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ यहाँ पर ये नींबू का रस। आप चाहें तो यहाँ पर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और अच्छे से कर दीजिए इनको मिक्स बढ़िया से। तो देखिए कितनी बढ़िया हमारी आलू शिमला मिर्च की सब्जी बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगती है। आप इसको लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, और या फिर आप इसको ड्राई जैसे दाल भात बनाएं तो ड्राई सब्जी के रूप में सर्व कर सकते हैं साथ में। बहुत टेस्टी लगती है। ट्रैवलिंग में जा रहे हैं तो आप इसको ले जा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी क्योंकि हमने इसमें पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है। और देखिए देखने में कितनी लजीज लग रही है। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं इसको सर्व। तो बस आप भी सब्जी को ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर से बताइएगा। रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल को ज़रूर से प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी कोई वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुँच सके। और ये बिल्कुल फ्री है। तो बस आप भी सब्जी को बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तैयार है हमारी आलू शिमला मिर्च की एकदम ड्राई सब्जी, बहुत टेस्टी लगती है और बहुत ही बढ़िया आलू शिमला मिर्च का कॉम्बिनेशन लगता है। तो आप भी इसको बनाकर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। जय श्री श्याम, राधे राधे।